ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल भक्ति ज्ञान में। दोस्तों, आज मैं आपको शिव महापुराण की कथा का श्रवण करा रहा हूँ। आप सभी भक्तजन इस कथा को श्रद्धा पूर्वक मन लगाकर सुने। भगवान शिव जी आप सभी के मनोकामना पूर्ण करेंगे और आप सभी के कष्टों को हर लेंगे। ब्रह्मा जी बोले, हे नारद, तब उसी समय गिरजा अपने पुत्र को दिखाती हुई जय जय शिव जय शंभु स्तुति करती हुई शिव जी के पास आई और बोली, हे स्वामी, अपने पुत्र षडानन का खेल देखिए। शिव जी ने गिरजा से लेकर लड़के को गोद में बैठा लिया तथा प्रसन्न होकर नृत्य करने लगे। यहाँ तक कि सब देवता भी इतने मग्न हो गए कि वे शिव जी के साथ नृत्य करने लगे। इसके पश्चात गिरजा षडानन को साथ लिए हुए भीतर घर में चली गई। देवताओं ने अनेक प्रकार से स्तुति की तथा अपने सब कष्ट कह सुनाए, परंतु शिवजी ने कुछ ना सुना। तब मैं तथा विष्णु जी आदि सब लोग शिवजी के द्वार पर बैठकर परस्पर कहने लगे कि अब हम क्या करें, कहाँ जाएं और किससे कहें, अब हमारी नौका को कौन पार लगाएगा। शिव जी से थोड़ी भी आशा थी, परंतु वे भी हमारे कष्टों पर कोई ध्यान न देकर घर में चले गए। शायद हमसे उनकी सेवा में कोई अपराध हो गया है। इसके पश्चात देवताओं ने निश्चय किया कि हम लोग यहाँ से चलकर अपनी स्त्रियों सहित शिवजी के घर में चलें। शिवजी देवताओं का यह विचार जान गए। अस्तु उन्होंने तुरंत गणपति को वहां भेज दिया। उन्होंने डंडे से मारकर सब लोगों को बाहर निकाल दिया। यह देखकर कश्यप मुनि ने धैर्यपूर्वक कहा कि शिवजी ने यह क्या किया है, जो दया को त्याग कर हमें ऐसा दंड दिया है। फिर उन्होंने जाकर विष्णु जी से सब वृतांत कहा कि हमारा मनोरथ किसी प्रकार पूरा ना होगा तथा अब तक का सब परिश्रम व्यर्थ ही गया। उस समय विष्णु जी ने यह कहा, तुम सब लोग धैर्य रखो, शिव जी अवश्य ही तुम्हारे दुखों को दूर करेंगे। तदुपरांत विष्णु जी ने सबको शिव जी का एक मंत्र जिसमें दस सहस्त्र अक्षर हैं बताकर कहा कि इसका चौदह करोड़ बार जप करो, इससे शिव जी प्रसन्न होकर तुम्हारा मनोरथ पूर्ण करेंगे। हे नारद, सब देवता विष्णु जी से वह मंत्र लेकर जप करने लगे तथा शिव जी के प्रकट होने की बाट देखने लगे। तब शिवजी देवताओं के उस जप से प्रसन्न होकर प्रकट हुए और बोले, हे विष्णु एवं हे ब्रह्मा, हम तुम्हारी दृढ़ता से प्रसन्न हैं, तुम अपनी इच्छा अनुसार हमसे वर मांगो। तब सबने प्रसन्न होकर शिवजी की स्तुति की तथा यह कहा, हे सदा शिवजी, आप त्रिपुरासुर के तीनों पुरों का नाश करें। देवता यह कहकर पुनः स्तुति करने लगे। तब शिवजी ने प्रसन्न होकर कहा, ऐसा ही होगा, तुम्हारी मनोकामना पूर्ण होगी। यह कहकर शिवजी ने असुरों पर कुपित होकर अपना बाण छोड़ दिया।
उस बाण ने सूर्य के समान प्रकाशवान होकर सब दैत्यों को नष्ट कर डाला, परंतु जो शेष बचे उन सबको त्रिपुरासुर ने अपने अमृत कुंड में जो वहां तहां डाल दिया, जिससे वे पुनः जीवित हो उठे तथा लौह शरीर होकर बादल के समान गरजने एवं बिजली के समान चमकने लगे। तब शिवजी ने विष्णु से तथा मुझसे यह कहा कि तुम दोनों बछड़ों का रूप धारण कर वहां जाकर सब अमृत को पी लो, दैत्य तुमको नहीं जान पाएंगे। शिवजी की ऐसी आज्ञा पाकर मैं तथा विष्णु बछड़े वन दोपहर दिन चढ़े वहां जा पहुंचे। वहां हमको किसी ने नहीं देखा। तब वहां से विष्णु तथा मैं दोनों लौटकर शिवजी की स्तुति करने लगे। उस समय सब असुर शिवजी की लीला से अंधे हो गए। हमने शिवजी की स्तुति में उनका विराट रूप वर्णन किया। उस समय शिवजी बोले, हे देवताओं, अब तुम किसी प्रकार की चिंता मत करो, तुम शीघ्र ही सिद्धि को प्राप्त करोगे। हे नारद, शिवजी यह कहकर चुप हो गए और हम लोग वहीं बने रहे। इतने ही में गणों के राजा नंदी अपने अनेक गणों सहित वहां आए। देवताओं ने उन्हें वहां देखकर अत्यंत शोभ माना तथा उनसे विनय की, हे शिलादि मुनि के पुत्र नंदी, तुम कोई ऐसा उपाय करो जिससे त्रिपुर एक में मिल जाएं। यह सुनकर नंदी ने उत्तर दिया, हे देवताओं, शिवजी ने तुमको आज्ञा दी है कि तुरंत एक रथ बनाओ तथा सारथी, बाण, धनुष आदि सब ठीक करके रखो। मुझको निश्चय है कि शिवजी अवश्य शीघ्र ही त्रिपुर का नाश करेंगे। यह कहकर नंदी अपने घर चले गए। तब देवताओं ने अत्यंत प्रसन्न होकर शिवजी की आज्ञा सुनाई। फिर विष्णु तथा मैंने विश्वकर्मा का आदर करते हुए कहा कि तुम शिवजी के सारथी होना। इसके अतिरिक्त तुम शीघ्र ही धनुष एवं बाण भी तैयार कर दो। विश्वकर्मा ने यह सुनकर सदा शिवजी का ध्यान किया तो उनके मन में रथ निर्माण करने की युक्ति बैठ गई। ब्रह्मा जी बोले, हे नारद, विश्वकर्मा द्वारा निर्मित उस रथ का विस्तार मानो संपूर्ण सृष्टि भर के समान था। उसमें सूर्य दाहिनी चक्र तथा चंद्रमा बायां चक्र, इसी प्रकार बारह सूर्य तथा सोलह कलाएं वर्तमान थीं। सभी पर्वत एवं वर्ष मास तिथि रथ के खंड बने। चारों वेद उस रथ के घोड़े तथा व्यास आदि घोड़ों को चलाने वाले हुए। धर्म कर्म के शास्त्र, पुराण एवं न्याय शास्त्र ये सब उसके मुख हुए। आश्रम वर्ण आदि उसके अंग हुए। गंगा आदि नदियां तथा चारों सागर चंवर लेकर रथ के चारों ओर खड़े हुए। लोकालोक पर्वत आदि उसकी सीढ़ियां हुई। प्रणव चाबुक विष्णु जी बाण तथा हिमाचल धनुष हुए। यहाँ तक कि ब्रह्मा से लेकर तृण तक सब उस रथ में विद्यमान थे। इस प्रकार वह सब सामग्री पूर्ण रूप से तैयार हो गई। तब वह रथ शिवजी के द्वार पर ले जाकर खड़ा किया गया। उस समय शिवजी बाहर आए, उनको देखकर सबने विनती की, हे महाराज, अब आप रथ में आरूढ़ हो तथा त्रिपुर का नाश करके तीनों लोगों को आनंद प्रदान करें। तब शिवजी ने तुरंत गणपति को बुलाकर उनकी पूजा की। फिर वे रथ पर आरूढ़ होकर आकाश एवं पृथ्वी को कपाते हुए चल दिए। सबने जय जयकार किया। पृथ्वी उस रथ का भार ना सहकर कांपने लगी। इस प्रकार शिवजी अपनी सेना सहित देवताओं को आनंदित करते हुए वहां से चले। उस समय शिवजी के इस आश्चर्यजनक चरित्र से त्रिपुर एकत्रित हुए। तब शिवजी ने उचित समय जानकर अपने धनुष में विष्णुपति अस्त्र को लगाकर तथा अपने तेज को उसी अस्त्र में स्थापित कर दिया, जिससे धनुष बाण दोनों ही प्रकाशवान हुए। सृष्टि भर में प्रकाश ही प्रकाश फैल गया। तब शिवजी ने उस समय मन में यह विचार किया कि मैं तीनों पुरों को जला दूं। उस समय विलंब हुआ जानकर विष्णु जी मैं तथा इंद्र ने उनकी बहुत प्रकार से विनती की। ब्रह्मा जी बोले, हे नारद, तब देवताओं ने कहा, हे शिवजी, अब आप त्रिपुर को नष्ट करने में विलंब मत कीजिए। आपके इस तेज से तीनों लोग जले जाते हैं। यह सुनकर शिवजी ने प्रसन्न हो तुरंत वही अस्त्र त्रिपुर को लक्ष्य करके छोड़ दिया। उसके छोड़ने से भीषण शब्द हुआ। ऐसा प्रतीत होता था जैसे प्रलयकाल के बादल गरज रहे हों। उस अस्त्र में से निकली हुई अग्नि से तीनों लोग जलने लगे। धरती कांपने लगी, पर्वत जल उठे, शेषनाग पृथ्वी को सिर पर न रख सके, नदियों का जल सूख गया। दिक्पाल एवं कूर्म जो पृथ्वी का भार संभाले हुए हैं बलहीन हो गए तथा सब मुनि एवं सिद्ध ध्यान छोड़कर आश्चर्यचकित हुए। उसी समय शिवजी द्वारा छोड़े गए बाण के पहुंचते ही वे तीनों पुर जलकर भस्म हो गए। तदुपरांत वह बाण उन सबको जलाकर शिवजी के पास लौट आया। इस प्रकार बाण के उस भीषण प्रहार से त्रिपुर में कोई प्राणी जीवित न रहा। सब दैत्य शिवजी के हाथ से मरकर मुक्ति पा गए। वे सभी शिवजी के गण हुए, क्योंकि उनमें भक्ति का बीज शेष था और भक्ति का बीज कभी नष्ट नहीं होता। उस समय शिवजी का स्वरूप ऐसा भयानक था जिसे देखकर प्रतीत होता था कि प्रलय होने में अब कोई देर नहीं है। मैं तथा विष्णु जी उस महातेज के कारण शिवजी को अच्छी प्रकार नहीं देख सकते थे। यह देख मैंने तथा विष्णु जी ने दूर से ही उनकी स्तुति की। हे नारद, सबसे पहले विष्णु जी ने शिव जी की स्तुति की तथा कहा, हे शिव जी, अब आप क्रोध को शांत करें। फिर मैंने भी उनकी स्तुति की। इसके पश्चात लोकपाल देवता, सिद्ध, नाग, मुनि तथा वेदों ने अपनी अपनी स्तुति को युक्ति के अनुसार काव्य रूप में गाया। तब ऐसी अनेक प्रकार की स्तुति सुनकर शिवजी प्रसन्न हुए। इस प्रकार हम सब शिवजी को प्रसन्न पाकर उनकी सेवा करने लगे।
ब्रह्मा जी बोले, हे नारद, उस समय शिव जी हम सब पर अत्यंत प्रसन्न होकर बोले कि तुम सब लोग अपनी अपनी इच्छा अनुसार वर मांग लो। तब देवताओं ने यह कहा, हे महाराज, आपने त्रिपुर को नष्ट करके हम सबको बड़ा आनंद प्रदान किया है। हम सब आपकी कृपा से कृतार्थ हो गए। हे शिव जी, इसी प्रकार जब जब हम पर कोई कष्ट पड़े तब तब आप उसे दूर किया कीजिए तथा अपनी भक्ति हम सबको प्रदान कीजिए। यह सुनकर शिव जी ने ओम कहकर हम सबको प्रसन्न किया। उस समय नृत्य एवं गायन का बहुत बड़ा उत्सव हुआ। उसी समय अरहन ने भी अपने चारों शिष्यों सहित वहां उपस्थित होकर शिवजी को प्रणाम किया तथा अन्य सब देवताओं को भी दंडवत की। फिर नम्र होकर शिवजी ने इस प्रकार कहा, मैंने आपकी आज्ञा अनुसार ही बिना सोचे विचारे इस मत का प्रचार किया, सो मुझ पर आप ऐसी कृपा करें जिससे मुझे ऐसे दुष्कर्म का कोई पाप न लगे। अब आप मुझे आज्ञा दीजिए, मैं क्या करूं तथा किस स्थान पर वास करूं। यह भी बताइए कि अपनी इस पुस्तक का जिसमें कि सोलह सहस्त्र श्लोक हैं, क्या करूं? मेरे शिष्यों के लिए आपकी क्या आज्ञा है? यह सुनकर विष्णु जी ने शिव जी की आज्ञा अनुसार यह कहा, ए हरहन, तुम शिष्यों सहित मरुस्थल में जाकर वास करो। कलयुग के आने तक अपना मत किसी पर प्रकट मत करना, तुमको कोई पाप नहीं लगेगा। जब कलयुग का आरंभ हो तब तुम इधर उधर अपने मत का प्रचार करना तथा समस्त स्त्री पुरुषों का मन अपने अधीन करना, जिससे सब लोग महापापी हो जाएं। कलयुग पापों का बीज है, इसलिए तुम्हारा यह मत कलयुग में अच्छी प्रकार चलेगा और उस समय सब लोग सन्मार्ग त्याग कर कुमार्ग पर चलने लगेंगे। यह कहकर विष्णु जी ने शिष्यों सहित अरहण को वहां से विदा किया। हे नारद, इस प्रकार जब कलयुग आवेगा तब अरहण मरुस्थल से निकलकर अपने मत को प्रकट करेगा। हे नारद, मैं दानव भी यद्यपि त्रिपुर में था, परंतु वह शिवजी की कृपा से जीवित ही बचा रहा। अस्तु उसने भी शिवजी की स्तुति कर हम सबको भी प्रणाम किया। तब शिवजी ने मैं दानव की स्तुति सुनकर कहा, हे मैं दानव, तुम निर्भय होकर रसातल में वास करो। शिव जी की आज्ञा अनुसार मैं दानव वहां जाकर रहने लगा। सब देवता मैं दानव पर शिव जी की यह कृपा देखकर अत्यंत प्रसन्न हुए। हे नारद, जो मनुष्य इस चरित्र को सुनेगा या सुनावेगा उसके सभी मनोरथ पूर्ण होंगे। ब्रह्मा जी के मुख से त्रिपुर की कथा सुनने के पश्चात नारद जी बोले, हे ब्रह्मा जी, अब आप कृपा करके यह बताइए कि मैं दानव त्रिपुर के साथ क्यों नहीं जला। यह सुनकर ब्रह्मा जी बोले, हे नारद, मैं दानव शिव जी का परम भक्त था।
इसलिए वह इस अग्नि से न जलकर बचा रहा। अब मैं तुम्हें इसके विषय में बताता हूँ। कश्यप की स्त्रियों में एक दनु नाम की स्त्री थी। उसके गर्भ से साठ लड़के जो बड़े वीर धीर थे उत्पन्न हुए। वे तीनों लोकों में बहुत ही बुद्धिमान थे। उनमें से एक मैं भी था। उसने शिवजी का भक्ति पूर्वक बड़ा तप किया तथा अपनी इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर पंचाक्षरी मंत्र का भली भांति ध्यान पूर्वक जाप किया। वह गर्मियों में अग्नि में तप कर, वर्षा में खुले वन में रहकर तथा शीतकाल में जल के भीतर बैठकर कठिन तपस्या करता रहा। उसने शिवजी की मृतका की मूर्ति बनाकर उसकी पूजा की तथा उसी के प्रमाण चावल, बिल पत्र और प्रत्येक रंग के सुगंधित पुष्प चढ़ाए। वह स्थिर होकर दृढ़ आसन एवं ध्यान से श्वास रोककर बैठ गया। तब शिवजी ने प्रकट होकर उससे वर मांगने के लिए कहा, परंतु उसने शिवजी के इस वचन को नहीं सुना। यह देखकर शिवजी ने अपनी मूर्ति को मैं के ध्यान से खींच लिया। उस समय मैंने आश्चर्यचकित होकर नेत्र खोल दिए तो देखा कि सामने शिवजी खड़े हुए हैं। उनका महागौर शरीर भस्म लगाए, बाल पर चंद्रमा विराजमान एवं अपने मुख स्वरूप तथा मुख्य लक्षणों से सुशोभित हैं। ऐसा सुंदर स्वरूप देखकर मैं दानव उठ खड़ा हुआ तथा सिर झुका शिवजी को प्रणाम कर स्तुति करते हुए बोला, हे नाथ, मैं क्या वरदान मांगूं? आप तो स्वयं ही सब कुछ जानते हैं। हे नारद, शिवजी ने मैं के मुख से ऐसे वचन सुनकर कहा, हे मैं, हम तुमको तुम्हारे हृदय की इच्छा अनुसार ही यह वरदान देते हैं कि तुम सब दैत्यों के आचार्य होकर सदैव निर्दोष रहोगे। जिस प्रकार देवताओं में विश्वकर्मा हैं, उसी प्रकार दैत्यों में तुम होंगे। तुमको जरा मृत्यु प्राप्त ना होगी, हम तुमको कभी नष्ट ना करेंगे। यह कहकर शिवजी ने मैं के शरीर को स्पर्श किया, जिससे उसे अत्यंत आनंद प्राप्त हुआ। मैं भी उनको प्रणाम कर अपने घर लौट आया। तब समस्त दैत्यों ने शिवजी के वरदान के कारण मैं को अपना आचार्य बनाया। हे नारद, मैं दानव का यह चरित्र अत्यंत पवित्र है। यह सुनने तथा सुनाने वाले को मैं के समान ही कर देता है। उसकी बुद्धि कभी नष्ट नहीं होती। जो मनुष्य इसका पाठ करता है उससे कभी कोई पाप नहीं होता तथा अंत में वह मुक्ति प्राप्त करता है। बोलो शिव महापुराण की जय, बोलो शिव शंकर भगवान की जय।